Hello friends, मैं आई हूँ रीना, Rina atharva channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज से मैं 5 ऑक्यूपेशन थेरेपी का बेस्ट एक्टिविटी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, जो करने से बच्चे को sitting skill, focus, attention, eye hand coordination improvement होगा। तो ये 5 एक्टिविटी आप लोग ज़रूर कराइए और शुरू से लास्ट तक देखिए। अगर आप चाहते हो आपका बच्चे को अटेंशन अच्छा हो, आई कांटेक्ट अच्छा हो, फोकस अच्छा हो, आपका बच्चा एक बार बुलाने से सुने, हर चीज़ में आई कांटेक्ट दे और बच्चे को सिटिंग स्किल इम्प्रूवमेंट हो, तो ये एक्टिविटी आपको करना पड़ेगा। इसमें फाइन मोटर स्किल भी इम्प्रूवमेंट होगा। तो ये 5 एक्टिविटी देखिए और कराइए। मैं अथर्वा के साथ मतलब बहुत मुश्किल से ये सिखाया था, तो ये सीखने में काफ़ी टाइम लगेगा क्योंकि काफ़ी समझदारी एक्टिविटी है, तो प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ज़रूर सीखेगा। तो ये सारे एक्टिविटी अथर्वा को 6 साल में मिला था, तो 6 साल से लेके प्रैक्टिस करते करते कुछ कुछ एक्टिविटी है 2-3 साल लग जाता है, कुछ एक्टिविटी है जल्दी सीख जाता है, 1 साल में सीख जाता है। तो आप भी प्रैक्टिस करके देखिए तो आपका बच्चा भी शायद सीख जाए। तो ये जो एक्टिविटी है बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है, आप देखेंगे तो पता लगेगा कौन सा कौन सा एक्टिविटी है। तो इसलिए वीडियो स्किप नहीं करना, शुरू से लास्ट तक देखना है। आ जाइए दिखा देती हूँ, ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं बनाना, जल्दी जल्दी मैं एक्टिविटी दिखा देती हूँ। और आप लोग हाथ पकड़ के बच्चा जब नहीं कर पाता है, अटेंशन नहीं रहता है, तो हाथ पकड़ के कराएंगे तो आप लोग काफ़ी पेरेंट्स बोलता है जब बच्चा देखता नहीं है, सुनता नहीं है, फोकस नहीं करता है, हैंड पकड़ के आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो धीरे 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 साल भर के अंदर काफ़ी इंप्रूवमेंट बच्चों में आ जाता है, फोकस भी, अटेंशन भी, आई कांटेक्ट भी। तो ये सारे एक्टिविटी करेंगे तब भी इंप्रूवमेंट होगा, नहीं करेंगे तो खास कुछ इंप्रूवमेंट नहीं होता हमारे बच्चों में। तो आ जाइए फर्स्ट एक्टिविटी मैं दिखा देती हूँ। तो ये फर्स्ट एक्टिविटी है, ये एक गत्ता का डब्बा लेना है। वहाँ पर तो ऐसी इस टाइप के एक्टिविटी खरीदा हुआ मिलता है, तो मेरे पास था नहीं, तो गत्ते का डब्बा में व्हाइट पेपर चिपका के होल बना दिया चाकू से, नाइफ से, और सर्कल बना दिए एक एक कलर की, और सेम कलर की सर्कल में सेम कलर के आइसक्रीम टूथपिक डालेगा। आइसक्रीम स्टिक जब डालेगा तब बच्चे को समझाना है रेड कलर की सर्कल में रेड कलर की स्टिक डालना है, ब्लू कलर की सर्कल में ब्लू कलर की स्टिक डालना है। तो अभी तो अथर्वा कर लेगा, आप जब कराएंगे तो इसमें फाइन मोटर स्किल इंप्रूवमेंट होगा, attention, eye hand coordination, focus improvement होगा, सिटिंग स्किल इंप्रूवमेंट होगा, स्पीच लैंग्वेज इंप्रूवमेंट होगा, क्योंकि आप बताते रहेंगे ना, समझाते रहेंगे, ब्लू कलर में ब्लू कलर की डालो तो इस टाइप का, पर्पल कलर में पर्पल कलर की डालो, तो सर्कल, फिर सर्कल का आइडेंटिफाई होगा, आइसक्रीम की स्टिक की कलर आइडेंटिफाई होगा, फिर होल का आइडेंटिफाई होगा। बस रहने दो। तो ये फर्स्ट एक्टिविटी ऐसे, जब आपका बच्चा नहीं कर पाएगा तो आप ऐसे कराएंगे। मैंने अथर्वा को ऐसे सिखाया था, यहाँ से उठा के ये रेड आइसक्रीम स्टिक है, रेड सर्कल में डालना है बेटा, रेड सर्कल में देखो डाल दिया, ये ऐसे करके थोड़ा सा खुश होना है बच्चों के साथ। जब ये एक्टिविटी हो जाए तो बच्चे को बोलना है, बच्चे एक हैंड से बच्चे को डब्बा पकड़ना सिखाना है और एक हाथ से बच्चे को उठाना सिखाना है। तो इसमें बच्चे को फिंगर पे ग्रिप आता है, राइटिंग में जो होल्डिंग में प्रॉब्लम रहता है तो बच्चों से ऐसे क्लीन अप भी करना है। हर एक काम बच्चों से कराना है और हर एक काम बच्चों से मतलब क्लीन अप कराना है और बच्चे को समझाना है आप उठाओ। तो ये हैंड पकड़ के आप उठाएंगे, तो हैंड पकड़ के उठाएंगे तो धीरे धीरे बच्चे को फिर धीरे धीरे आदत हो जाएगा, हर एक एक्टिविटी करके अपना टॉयज समेट के रखे। सेकेंड एक्टिविटी है, छोटा छोटा चिमटा है, चिमटा से जैसे नंबर और अल्फ़ाबेट लिख दिया तो नंबर अल्फ़ाबेट जहाँ से स्टार्टिंग होता है, जैसे ए से शुरू होता है अल्फ़ाबेट 1 से शुरू होता है नंबर, तो काफ़ी सारे ऐसे लिख के रखेंगे और ये जो रस्सी है रस्सी में चिमटा से चिपकाएगा। तो फर्स्ट आप बड़ा बड़ा चिमटा से चिमटा लगाना सिखाएंगे, उसके बाद ये एक्टिविटी पे आएंगे। तो करो आप लगाओ। तो ये करने से बच्चे को नंबर का कॉन्फिडेंस भी आता है, अल्फ़ाबेट का कॉन्फिडेंस भी आता है, क्योंकि एक के बाद एक, चलो 2-3 लगा दो अल्फ़ाबेट, फिर 2-3 नंबर लगा दो। एक के बाद कौन सा आएगा बच्चे को वो कॉन्सेप्ट भी आता है। एक के बाद फिर बैलेंस भी आता है ना, बैलेंस भी करना पड़ता है क्योंकि रस्सी में ये रस्सी हिलता रहता है तो चिमटा लगाना हमारे बच्चों के लिए बहुत मुश्किल होता है, ए, मतलब रस्सी में। तो फर्स्ट आपने कोई प्लास्टिक का डब्बा में चिमटा लगाना सिखाएंगे, उसके बाद रस्सी में बहुत आइटम का चिमटा लगाने वाला एक एक्टिविटी नहीं है, कम से कम 10-15 एक्टिविटी होता है चिमटा के साथ। तो आप एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसे करते रहेंगे तो फिर आपका बच्चों का बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट होगा। बस अभी नंबर की लगाओ, डी तक हो गया। तो अभी अथर्वा को तो अल्फ़ाबेट का कोई वो नहीं है, आपका बच्चे को सीखने में टाइम लगेगा क्योंकि ऐसे उल्टा करके देख के ऐसे करके लगाना। तो आप बच्चे को जब सिखाएंगे जैसे ये है तो ऐसे करके बच्चे सीखेगा, क्योंकि बच्चे को देखना है। अभी तो अथर्वा को आता है, इसलिए आप लोग को दिखाने के लिए मैं इधर अल्फ़ाबेट कर दिया तो अथर्वा कर रहा है। अगर आप जब बच्चों के साथ कराएंगे तो अल्फ़ाबेट उस तरफ नहीं, अल्फ़ाबेट बच्चे को सामने की तरफ होना है, तो बच्चे को देखना है, कॉन्फिडेंस के साथ करना है। अभी आप लोग को दिखाने के लिए मैंने ऐसे अथर्वा से लटकाया, तो अथर्वा में उतना दिक्कत नहीं है, तो अथर्वा कर लेता है। वेरी गुड, आप तो ठीक लगा रहे हो, मैंने मामा सोचा गलत लगा रहे हो। वाह मामा ने उल्टा करके मामा को आइडेंटिफाई नहीं है, अब तो अच्छा से कर ले तो।
वाह,
वेरी गुड, 4 भी ठीक लगाया। मैंने सोचा शायद ये नहीं करेगा, क्योंकि अथर्वा जब ये एक्टिविटी किया था सामने की तरफ करके, फर्स्ट टाइम अथर्वा कर रहा है आप लोग को मतलब ऑडियंस को दिखाने के लिए उधर करके। वेरी गुड, बस तो ऐसे करके उसके बाद बच्चों से खोलना है। चलो खोलो खोलो, क्लीन अप करो। हर एक एक्टिविटी करने के साथ साथ बच्चों से क्लीन अप कराना है। तो बच्चों से क्लीन अप कराएंगे तो बच्चों का एक गुड हैबिट बनेगा जो हर सामान मुझे समेट के रखना है, जगह पे रखना है। तो चिमटा भी अथर्वा अभी जगह पे रखेगा ऐसे करके, मतलब इसमें चिमटा भी लगाना है। तो अथर्वा को जब समझ नहीं था, हाथ पकड़ के मैं ये करती थी और बोलता था जे क्लीन अप करो और गेम फिनिश हमेशा, चलो कोई नहीं, ये टूट गया और भी बहुत सारे हैं, हम उससे कर लेंगे, चलो नेक्स्ट रहने दो।
टूट गए।
तो हमेशा बच्चे को जब एक्टिविटी ख़त्म हो जाए ये कॉन्सेप्ट भी लेना लाना है, फिनिश हो गया हम नेक्स्ट करेंगे, फिनिश हो गया आप क्लीन अप करो, इस टाइप का बच्चे को कॉन्सेप्ट देना है, तो बच्चे को एक गुड हैबिट बनता है। अभी अथर्वा कोई भी सामान इधर उधर फैला हुआ रहता है, अपना काम करके जगह पे रख देता है, तो ये सिखाने की ज़रूरत होता है, नहीं तो बच्चा फिर ना काम खत्म हो गया अपना सामान फैला के किताब उताब जैसे जो चीज़ रहेगा फैला के चला जाएगा, अपना मर्जी करेगा। इसलिए बच्चे जब छोटा होता है तब भी बच्चे को सिखाना पड़ता है गुड हैबिट बैड हैबिट हर चीज़ क्लीन अप करने का। थर्ड एक्टिविटी है ये चिमटा वाला ही है, चिमटा लगाएगा, जो कलर की चिमटा है सेम कलर की स्टिक है उसमें ढूंढ के बच्चा लगाएगा। तो सारे स्टिक मैंने दे दिया, जो कलर की होगा बस उसमें ही लगाएगा, जो कलर नहीं होगा उसमें नहीं लगाएगा। चलो दो चार कर लो, हाँ जो जो कलर है तो उसके अंदर आप कोई भी कलर की चिमटा यूज़ कर सकते हो। और ऐसे नहीं है जे सारे कलर की चिमटा भी होना ज़रूरी है, सारे कलर की टी मतलब आइसक्रीम स्टिक भी होना ज़रूरी है। कभी कभी आपका चिमटा का कलर जैसे होगा कुछ अलग सा कलर रहेगा, लेकिन आइसक्रीम स्टिक ऐसे नहीं रहेगा, तो फिर बच्चा थोड़ा कंफ्यूज हो जाएगा, वही आ, मतलब चिमटी फिर लगाने की कोशिश करेगा दूसरा कलर पे, तो हो गया। हाँ जैसे यहाँ पर ये पिंक कलर की चिमटी है, पिंक कलर की टिपपिक नहीं है, तो अथर्वा पिंक कलर की चिमटी नहीं लगाएगा, अथर्वा को इतना पता है। तो आप भी ऐसे ही कभी टिपिक अलग अलग कलर देंगे और कभी एक्स्ट्रा कलर की ये देंगे, चिमटी देंगे, जो कलर आपको आइसक्रीम स्टिक में नहीं होगा, तो फिर बच्चा कंफ्यूज हो जाए, बच्चे को कंफ्यूज ज़्यादा करना है, तो अब जाके बच्चे को थिंकिंग स्किल इंप्रूवमेंट होता है, अटेंशन इंप्रूवमेंट होता है। ये एक्टिविटी अब सेंटर में अथर्वा जहाँ जाते थे वहाँ पर प्लास्टिक का डब्बा था और प्लास्टिक का ऐसे वो था हैंडल था, छोटा छोटा स्टिक था मोटा मोटा, और ये प्लास्टिक का डब्बा में ऐसे सर्कल करा हुआ था, उसको अंदर डालना है। तो मेरे पास वो नहीं था, मैं ऐसे गत्ते का डब्बा में होल करके और ऐसे पेपर रोल करके, कलरफुल पेपर रोल करके मैंने अथर्वा को ये एक्टिविटी सिखाया था। कलरफुल पेपर इसलिए मतलब मैं यूज़ किया था, तो ये एक्टिविटी थेरेपिस्ट ने नहीं बोला जो घर पे आप बना के करो, ये मैं खुद आइडिया लगा के अथर्वा के साथ किया था। हर एक एक्टिविटी में हुआ जो जो देख के आती थी मैं घर पे बनाने की कोशिश करती थी, पूरा मतलब कोशिश रहता था घर पे वो एक्टिविटी मैं बनाऊंगी, क्योंकि हर एक्टिविटी चलो आप डालो, हर एक्टिविटी हमें खरीदना पॉसिबल नहीं था। तो इसमें क्या है, बच्चे को attention, eye hand coordination, focus और एक छोटा जगह में मतलब डब्बा में डालना, ये बहुत ही मुश्किल था अथर्वा के लिए। तो अथर्वा को मैंने ऐसे करके सिखाया था, रोल उठाओ, रोल को डब्बा में सर्कल में डालो, तो ऐसे करके सिखाना है। कम से कम साल भर प्रैक्टिस के बाद अथर्वा ये एक्टिविटी सीखा था। तो क्योंकि अथर्वा के अंदर वो कॉन्सेप्ट नहीं था, बैलेंस नहीं था, हाथ इधर उधर हिल जाता था और ये डब्बा के अंदर इसके अंदर डालना अथर्वा के लिए मुश्किल होता था।
तो फिर सीख गया एक साल के अंदर, सात साल तक ये एक्टिविटी सीख गया था। और जो नंबर की चिमटा लगाना वो भी सीख गया था सात साल की। नंबर जो यहाँ पर डालना था वो आठ साल तक सीखा था, क्योंकि वो थोड़ा सा मुश्किल था बच्चों के लिए। हर एक एक्टिविटी थोड़ा जो जो मुश्किल होता है सीखने में भी ज़्यादा टाइम लगता है बच्चे को। नेक्स्ट एक्टिविटी ये बहुत ही मुश्किल है, ये सीखने में अथर्वा को मतलब छः साल में शुरू किया था, आठ साल में अथर्वा जाके सीखा था। ये दो साल टाइम लगा था। ये बहुत ही मुश्किल है क्योंकि इसमें फोकस ज़्यादा देना पड़ता है। ये आइसक्रीम जो स्टिक है उसको लेके ऐसे सेम आइसक्रीम स्टिक हमें ड्राइंग करना है, एक के ऊपर एक ड्राइंग करना है। ये नहीं है जो एक एक करके लाइन बाय लाइन, एक के ऊपर देखिए एक के ऊपर एक ड्राइंग किया और स्टिक के ऊपर फिर अल्फ़ाबेट लिख दिया, यहाँ पर भी सेम अल्फ़ाबेट लिख, जैसे इसमें जो अल्फ़ाबेट है ए है, डी है, जी है, के है, एम है, अगर यहाँ पर भी ऐसे है ए डी जी के एम तो सेम स्टिक यहाँ पर लगेगा। तो इसमें अटेंशन इतना और आइडेंटिफाई एकदम परफेक्टली होना चाहिए। फिर ऐसे लिखने के बाद फिर आप क्या करेंगे, बिना लिखा हुआ जो आइसक्रीम स्टिक है उसके अंदर मिक्स कर देंगे। तो शुरू में आप दो चार स्टिक बिना राइटिंग का मिक्स करेंगे, जब बच्चा सीख जाए अच्छा से तो अब आप ज़्यादा स्टिक मिक्स करेंगे। तो ऐसे करके आ, मतलब एक्टिविटी टफ करना है। बच्चा आप ढूंढो, ढूंढ के एक सेकेंड मामा मिक्स कर दिए, आप ढूंढो, ढूंढ के फिर लगाओ कौन सा स्टिक कहाँ लगेगा, जल्दी करो। अभी अथर्वा ढूंढ रहे सी पी क्यू एक्स सी कहाँ पर है, तो थोड़ा सा टफ हो जाता है बच्चे के लिए, तो इसलिए अथर्वा को ये दो साल टाइम लगा था, क्योंकि स्टिक में एक के ऊपर एक स्टिक बना दिया और अल्फ़ाबेट लिख दिया, तो और ये जो जैसे इसमें भी लिखा हुआ है इसमें भी लिखा हुआ है, तो ऐसे ढूंढ के फिर कंफ्यूज हो जाता है बच्चा। और एक्टिविटी में आप जितना ज़्यादा बच्चे को कंफ्यूज करेंगे उतना ही बच्चे को मेमोरी, आईक्यू, अटेंशन, फोकस, उतना थिंकिंग स्किल, उतना अच्छा इम्प्रूवमेंट होगा। इसलिए बच्चे को हमेशा कंफ्यूज करते रहिए। और नहीं लिखा होगा शायद मामा, तो फिर बच्चे को ढूंढ के लगाना है बस। तो ये बहुत ही टफ एक्टिविटी है, पेशेंस के साथ कराइए, आपका बच्चा भी सीख जाएगा। अथर्वा को टाइम लगा था, शायद आपका बच्चा जल्दी सीख जाए, लेकिन अथर्वा जल्दी नहीं सीखा था। तो फ्रेंड्स फाइव Occupational Therapy का बेस्ट एक्टिविटी मैं आप लोग के साथ शेयर किया, आप लोग भी बच्चों के साथ करते रहिए, का, काम करेंगे तो आपका बच्चा भी बहुत आगे जाएगा, एक नॉर्मल लाइफ में आ पाएगा। काफ़ी लंबा टाइम लगता है, पेशेंस के साथ काम कराइए। तो अथर्वा सीवियर ऑटिज्म था, तो अथर्वा इस लेवल पे आ गया, आपका बच्चा भी जरूर आएगा। ये दिल से दुआ है हर एक बच्चा नॉर्मल लाइफ में आ जाए। तो आप लोग प्लीज़ काम करते रहिए, काम करने से ही होगा, काम ना करने से कुछ नहीं होगा। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज यहाँ तक नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.
Tata, bye bye, thank you so much.